हेलो दोस्तों, welcome to Pi Study Circle. दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे कि किस तरह से आप अपने TMA ऑनलाइन जमा कर सकते हो। हाँ जी, ट्यूटर मार्क असाइनमेंट आप किस तरह से अपने घर बैठ करके भी ऑनलाइन जमा कर सकते हो। तो आज आपको पूरा प्रोसेस समझ में आ जाएगा, स्टेप बाय स्टेप आपको बताएंगे। तो जो भी बच्चे अपने TMA ऑनलाइन जमा करना चाहते हैं वीडियो को पूरा देखें, और जो बच्चे चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब करके रखें। जो आपको NIOS की तरफ से जो भी इन्फॉर्मेशन आती है हम वो चैनल के थ्रू वीडियो बना करके आपको बता देते हैं। तो आइए कैसे आपको TMA अपने जमा करने हैं। तो दोस्तों सबसे पहले आपको गूगल पे जाना पड़ेगा। गूगल पे आप लिख देना NIOS। जैसे ही आप गूगल पर NIOS लिखोगे तो NIOS की स-, आ, जो आपके सामने इस तरह से विंडो खुल करके आ जाएगी। ऊपर NIOS का ये आपका होम पेज होगा। होम पेज के थ्रू भी आप इस पे जा सकते हो, जैसे सामने आपके होम पेज है, या डायरेक्ट आप जो है स्टूडेंट लॉगिन पे जाओ। स्टूडेंट लॉगिन पे आप जैसे ही आपके सामने ऑप्शन आ चुका है, स्टूडेंट लॉगिन पे जैसे ही आप क्लिक करोगे तो आपके सामने आपके जो है रेफरेंस नंबर मांगेगा और आपका, अ, रेफरेंस नंबर या enrolment number, date of birth, इसके थ्रू आप लॉगिन कर सकते हो। जैसे ही लॉगिन करोगे आपका डैशबोर्ड खुल करके आ जाएगा। तो आप इस तरह से खुल के आएगा, आपको अपने डैशबोर्ड पे जाना पड़ेगा। यहाँ क्लिक करोगे आप डैशबोर्ड पे अपने चले जाओगे, और जैसे ही डैशबोर्ड पे आप जाओगे तो डैशबोर्ड पे जाने के बाद आपको नीचे आना है। जैसे ही नीचे आओगे तो यहाँ पर आपका ट्यूटर मार्क असाइनमेंट यानी TMA का आपको ऑप्शन नज़र आ जाएगा। ये जो आपके सामने ऑप्शन नज़र आ रहा है ये TMA का आपके सामने ऑप्शन है, ठीक है। यहाँ पर आपको डाउनलोड अपलोड TMA पर आपको क्लिक करना है। तो जैसे ही आप डाउनलोड अपलोड TMA पे क्लिक करोगे आपके सामने ये ट्यूटर मार्क असाइनमेंट की TMA जो यहाँ पर खुल के आ जाएगा। इसके कुछ स्टेप्स हैं, जो स्टेप्स यहाँ पर एक एक चीज़ें सारी बताई गई हैं, मैं आपको अच्छे से समझा देता हूँ कौन कौन सी चीज़ों का आपको ध्यान रखना है। असाइनमेंट जमा करने से पहले इन चीज़ों का आपको ज़रूर ध्यान रखना पड़ेगा, क्योंकि अगर आपने बाय मिस्टेक गलत TMA अगर आपने अपलोड कर दिए तो आपको मार्क्स नहीं मिलेंगे और फिर आप TMA दोबारा अपलोड करने कर भी नहीं पाओगे। अभी NIOS ने इसका कोई ऐसा कोई ऑप्शन नहीं दिया है कि आप अगर अपने TMA गलत अपलोड कर लो तो उनको सही भी कर पाओ। इसलिए आगे फ्यूचर में कोई ऐसा ऑप्शन आएगा तो आपको ज़रूर बताएंगे, लेकिन आपको अपने TMA अगर आप ऑनलाइन जमा कर रहे हो तो पूरे ध्यान से आपको जमा करने हैं। सबसे पहली चीज़ आपको जो है सारी जो यहाँ पर रिगार्डिंग यहाँ सारी चीज़ें दी गई हैं, तो मैं आपको मोटा-मोटा मैन बिल्कुल सिंपल भाषा में बता दूं। सबसे पहले आपको अपने TMA जो है आपको, अ, TMA डाउनलोड करने हैं, ठीक है। सबसे पहले आपको TMA डाउनलोड करने हैं और डाउनलोड कर करके वो TMA आपको हैंड रिटन लिखने हैं। कोई भी बच्चा कंप्यूटर पे टाइप ना करे, वो हैंड रिटन आपको TMA लिखने हैं, हाथ से अपने लिखने हैं, ठीक है ना। ब्लैक और ब्लू पेन का आपको, अ, इस्तेमाल करना है और जो आप TMA लिख लोगे फिर आपको उसकी पीडीएफ बनानी है और पीडीएफ बनाने के बाद आपको यहाँ पर वो अपलोड करने हैं, ठीक है। ये सिंपल सा प्रोसेस है। अब आपको देखो कुछ ची-, चीज़ों का यहाँ पर ध्यान रखना है, जैसे इंपॉर्टेंट यहाँ पर तो ये कुछ दिए गए हैं। अपल-, जैसा आपका स्टेप वन है, uploading of TMA will be available only as per the TMA uploading schedule mention by NIOS each session. देखो, अ, इसके TMA जमा करने की आपकी एक डेट होती है, जैसे अब अप्रैल वाले बच्चों की है थर्टी फर्स्ट जनवरी, तो आपको थर्टी फर्स्ट जनवरी से पहले पहले आपको जो है अपने TMA जमा करने पड़ेंगे, ठीक है।
और अगर आप उसके बाद जमा करते हो तो आपको लेट फीस पंद्रह सौ रुपये पर सब्जेक्ट देनी पड़ेगी, जो बहुत भारी ज़्यादा फीस है। इसके बाद देखो सेकंड स्टेप है submitting uploading T M is applicable only for learner student of stream one. N S के अंदर आपका stream one, stream two, stream three, stream four, चार स्ट्रीम होती हैं, लेकिन टी एम ए केवल स्ट्रीम वन वालों के ही होते हैं, ये आपको याद रहे। आपको मैं बता दूं जो स्ट्रीम वन होती है ये अप्रैल और अक्टूबर वाले बच्चे जो नॉर्मल Admission लेते हैं। स्ट्रीम टू जो होती है आपकी, जो फेल वाले बच्चे अक्टूबर में Admission लेते हैं। स्ट्रीम थ्री और फोर्थ होती है आपकी ऑन डिमांड। तो केवल टी एम ए आपके स्ट्रीम वन में ही होते हैं, ठीक है, ये बात आपको क्लियर हो जाए। कुछ बच्चे कन्फ्यूज हो जाते हैं, स्ट्रीम वन ब्लॉक वन, एक होती है स्ट्रीम वन ब्लॉक टू, तो स्ट्रीम वन दोनों में होनी चाहिए। ब्लॉक वन अप्रैल वाला होता है, ब्लॉक टू होता है अक्टूबर वाला, तो इन दोनों में ही टी एम ए होते हैं। कंफ्यूज आपको होने की बिल्कुल भी कोई ज़रूरत नहीं है। वीडियो अगर अच्छी लग रही है तो एक बार लाइक और लाइक और जो है शेयर ज़रूर कर देना, ज़्यादा से ज़्यादा बच्चों के साथ शेयर कर दें, चैनल को सब्सक्राइब करके रखें, जिससे आपको सारी की सारी इन्फॉर्मेशन टाइम टू टाइम मिलती रहे। चलो अगले स्टेप पे बढ़ते हैं। जो टीओसी वाले सब्जेक्ट होते हैं उसमें आपको कोई भी टीएमए देने की आपको ज़रूरत नहीं है, ठीक है, टीओसी वाले में कोई भी आपको देने की ज़रूरत नहीं है। फिर फोर्थ पॉइंट पे आते हैं, वंस द ड्यू, आपको जो अगर ड्यू डेट आपकी मतलब आपसे एक्सीड कर गया, निकल गई, तो उसके बाद आपको जो लेट लेट फीस आपको देनी पड़ेगी, जैसे मैंने आपको अभी बताया था, ठीक है। और उसके बाद यहाँ पर जो फिफ्थ पॉइंट है वो ये है, अगर आपने टीएमए एक बार अपलोड कर दिए फिर आप उसको चेंज नहीं कर सकते, आप उसको दोबारा आप उसको अपलोडेड अगेन नहीं कर सकते, सबमिटेड नहीं कर सकते। इसलिए पूरे ध्यान से उस सब्जेक्ट को ही पूरा रिनेम करके, जैसे मान लो आप हिंदी का टीएमए बना रहे हो तो उस पर हिंदी दो सौ एक कोड भी लिखो, ठीक है, और हिंदी मीडियम या इंग्लिश मीडियम जो भी आपका, उसको पूरा रिनेम सही से करके तब अपलोड करो, जिससे कोई भी प्रॉब्लम ना हो। अपलोड करने से पहले सारी पीडीएफ अच्छे से चेक ज़रूर कर लें कि आपकी पीडीएफ बिल्कुल सही है, प्रॉपर पेज गिन लें, सारे क्वेश्चन मैच कर लें, छः क्वेश्चन आपके होने चाहिए, ठीक है। इसके बाद अपलोड करने में भी आपके स्टेप्स क्या हैं, सबसे पहले आपको टीएमए डाउनलोड करना पड़ेगा, ठीक है। उसके बाद आपको हैंड रिटन, ध्यान रहे लिखा हुआ है साफ साफ हैंड रिटन, और साथ में आपको हर पेज पर पेज नंबर भी डालना है। उसके बाद आपको सिलेक्ट में आपको जो है स्कैन करनी है, पीडीएफ बनानी है और फिर पीडीएफ को अपलोड कर देना है। ये इस तरह से आपके सब्जेक्ट खुल करके आएंगे, तो आप किसी सब्जेक्ट पे जैसे ही क्लिक करोगे, जैसे हमने हिंदी पे क्लिक करा है तो हिंदी का यहाँ पर टीएमए ये आपको अगर आपके पास आपने डाउनलोड कर लिया तो ठीक है, अगर डाउनलोड नहीं करा है तो आप पहले इसको डाउनलोड करोगे। ये जैसा आपके सामने डाउनलोड का ऑप्शन है, यहाँ से हिंदी का टीएमए डाउनलोड करोगे, डाउनलोड करके सोल्व करोगे और सोल्व करके फिर यहाँ ब्राउज पे जाओगे और उस फाइल को सिलेक्ट करके आप अपलोड कर दोगे, ठीक है ना। और फिर जैसे फाइल को जाओगे आप, या आपने ब्राउज पे जो आप अपनी उस फाइल को जहाँ भी आपकी वो फाइल है उस फाइल को सिलेक्ट करोगे और फिर बाद में फाइनल क्या करोगे, आप उसको सबमिट कर दोगे। इसी तरह से हर एक सब्जेक्ट का आपको प्रोसेस करना है। अब दूसरी चीज़ यहाँ पर आपको जो मेन इंपॉर्टेंट ध्यान रखनी है, आपके आंसर्स अच्छे से लिखे होने चाहिए, बिल्कुल उनमें कोई मिस्टेक्स ना हो। अब बच्चे ये कहते हैं कि सर हमारे पास आंसर्स नहीं है तो हम आंसर्स कहाँ से लाएँ, तो मैं इन चीज़ को आपको बता दूँ, आपको सभी सब्जेक्ट के सोल्ड टी एम ए हमारे पास से मिल जाएंगे, तो आप हमारे पास से ले सकते हो। हमारा नंबर है seven three zero three eight three eight five double zero.
five double zero. इस नंबर पे आप हमें व्हाट्सएप करिए, आपको सभी सोल्ड TMA मिल जाएंगे। अगर किसी बच्चे को TMA अपलोड करने में प्रॉब्लम होती है तो वो हमारे थ्रू भी अपलोड करवा सकते हो। हम आपके TMA पूरे अपने पास से बना करके भी अपलोड करवा देंगे हैंड रिटन फॉर्म में, क्योंकि यहाँ पर हैंड रिटन आपकी राइटिंग भी मायने रखेगी आपके TMA के मार्क्स दिलाने में। दूसरा यहाँ पर मायने रखेगा कि आपके कितने अच्छे आंसर्स हैं, आंसर्स कितने अच्छे लिखे हुए हैं। तो हमारे जो TMA हैं सारे एक्सपर्ट द्वारा सोल्व करे गए हैं। और अगर हम जो आप बच्चों के TMA अपलोड करवाएंगे वो सभी अलग अलग आपके TMA पहले बनेंगे, उसके बाद ही हम उसको आपको प्रोवाइड कराएंगे और फिर आप उन्हें अपलोड करोगे। तो आपको बिल्कुल रेडीमेड TMA भी हमारे पास से मिल सकते हैं, पूरी पीडीएफ बनी बनाई भी मिल सकती हैं, आप चाहो तो खुद भी लिख सकते हो, सॉल्यूशंस भी मिल सकते हैं, और आप TMA हमारी ऐप से जा कर के भी परचेस कर सकते हो। ऐप का नाम है हमारा PSC Pi Study Circle. तो PSC Pi Study Circle की ऐप से जा कर के भी आप TMA वहाँ से देख करके बना सकते हो। तो आपको ये आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आपको TMA कैसे चाहिए। आपको सॉल्यूशन चाहिए सॉल्यूशन मिल जाएंगे, आपको रेडीमेड तैयार हुए चाहिए तैयार हुए भी मिल जाएंगे, सभी तरह के। ठीक है दोस्तों, और अगर फिर भी आपका कोई डाउट रह जाता है तो आप हमारे इस नंबर पे जो नीचे डिस्क्रिप्शन में भी दिया गया है नंबर अभी आपको बताया है 730-38-38-500 पर Contact करके आप हमसे अपनी क्वेरी भी दूर कर सकते हैं। अगर आपको TMA अपलोड करने में कोई प्रॉब्लम आ रही है, कोई भी आपकी क्वेरी है, ये नहीं कि आप TMA बनाओ तभी हमसे मतलब Contact करो, अगर फिर भी कोई अगर आपको वैसे भी कोई क्वेरी आ रही है तो आप हमें फिर भी हमसे Contact कर सकते हैं। आप जो है हमसे हमारा जो नंबर है 730-38-38-500 पर, उस पर Contact करके आप हमसे Contact कर सकते हैं और जो है अपनी क्वेरी को दूर कर सकते हैं। ठीक है दोस्तों, मिलते हैं अगले सेशन में, तब तक के लिए कीप।